स्वागत है आप सभी का civil site knowledge में। civil site knowledge लेकर आया है बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक कि toilet बाथरूम कहाँ बनाए, इसका डायरेक्शन, सही डायरेक्शन कहाँ होना चाहिए एज पर vastu शास्त्र के अकॉर्डिंग। देखिए, घर का नक्शा तो आप बना लेते हैं, तो toilet कहाँ पे प्रोवाइड करें ये मैं बताने जा रहा हूँ। और जो सीट होता है इंडियन सीट जो भी इसका, तो इसका फेस किधर होना चाहिए, दोनों टॉपिक मैं क्लियर करने जा रहा हूँ। video आप लास्ट तक देखें। ओके, अभी तक आपने civil site knowledge को, civil site knowledge को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। हमेशा मैं सिविल से रिलेटेड video अपलोड करता हूं। चलिए वन बाय वन करके समझते हैं कि किस डायरेक्शन में इसका डायरेक्शन कैसे निर्धारित करते हैं, इसके पीछे क्या लॉजिक है, ये समझने की कोशिश करते हैं। तो मान लिया जाए कि आपका जो प्लॉट है कुछ इस टाइप का है। ओके, आपका प्लॉट का जो साइज है, मान लीजिए ये लंबाई हो गया और ये चौड़ाई हो गया। ओके, इसका क्या करना है कि आपको नाइन पार्ट में डिवाइड करना है। जैसे कि मैंने नाइन पार्ट में डिवाइड किया हूँ, one two three four five six seven eight और नाइन। सेकंड क्या करना है आपको, इसका डायरेक्शन जाना, किस डायरेक्शन में ये प्लॉट है। तो देख लीजिए एग्जांपल के तौर पर, मान लीजिए नॉर्थ इधर है, साउथ यहाँ पे है, ईस्ट और वेस्ट डायरेक्शन। थोड़ा और समझिए कि मान लीजिए आपका वो जो प्लॉट है, प्लॉट का जो साइज है, लंबाई हो गया आपका 40 फीट। ओके, ये 40 फीट हो गया और 20 फीट आपका चौड़ाई हो गया है। तो क्या करना है, इसको पहले आपको नाइन पार्ट में डिवाइड करना है। वन पार्ट देखिए, और इधर से थ्री पार्ट हो गया, फिर इसको भी, इसको भी नाइन पार्ट इक्वल पार्ट में डिवाइड कर लेना है। उसके बाद आपको डायरेक्शन जान लेना है, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे बताया, इस तरह के आपको कर लेना है, डिवाइड कर देना है। तो आपको इसका डायरेक्शन जान के उसके बाद डिवाइड कर रहे हैं आप, जी, तो one two three four five six seven eight nine, ये देखिए। और डायरेक्शन जान लीजिए, नॉर्थ इधर है, नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट डायरेक्शन। थोड़ा सा vastu ज्ञान लेते हैं कि जो vastu पुरुष होते हैं उनका डायरेक्शन कैसे होता है। ओके, तो देखिए यहाँ पे ये vastu पुरुष हैं। ओके, ईस्ट डायरेक्शन इधर है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ, इनका जो फेस होता है vastu पुरुष का, ये देखिए नॉर्थ और ईस्ट कॉर्नर से यहाँ से स्टार्ट होता है ये फेस, अग्रभाग है इनका, और ये आपका लेग हो गया, पैर हो गया, और बीच में ये सेंटर में, ओके, ये सेंटर है, ये ब्रह्म स्थान बोला जाता है। अब देखिए थोड़ा सा इसके बारे में जान लीजिए, थोड़ा सा जानिए। देखिए ईस्ट और साउथ जो कॉर्नर है इसको बोलते हैं अग्नेय कोण। यहाँ किचन प्रोवाइड किया जाता है। क्या प्रोवाइड किया जाता है? किचन प्रोवाइड किया जाता है। इस, इस डायरेक्शन में किचन प्रोवाइड किया जाता है। ओके, अब देखिए साउथ और वेस्ट डायरेक्शन ये नेतृत्व कोण है। ओके, वायव्य कोण और आपका ईशान कॉर्नर ये है। कुबेर का स्थान ये है आपका, इंद्र का स्थान यहाँ पे इस डायरेक्शन में है, वरुण का स्थान ये है, ब्रह्म स्थान सेंटर में है। इस तरह इसका स्थान डिवाइड किया गया है। तो क्या करते हैं, सबसे पहला नंबर आपको क्या करना है कि इसका डायरेक्शन जब जानना होता है कि किस डायरेक्शन में उत्तम माना जाता है toilet बनाना, तो आपको नौ पार्ट में मैंने जो डिवाइड कर, देखिए जैसा कि नाइन पार्ट में हमने डिवाइड किया, इस आपका ये प्लॉट है, तो ये नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट। ध्यान से देखिए कि आपको toilet कहाँ बनाना होता है। तो ये आपका क्या हो गया, आपका सेंटर लाइन हो गया, घर का जो सेंटर हो गया, ये नॉर्थ और ईस्ट, इसका डिवाइड हम कर दिए यहाँ से। और ये आपका इधर अगर साउथ से वेस्ट की तरफ आएंगे तो इस एरिया में यहाँ पे आप toilet बना सकते हैं। ये वाला ग्रीन सिग्नल मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो यहाँ इस एरिया में बना सकते हैं, लेकिन ये कॉर्नर पे आपको नहीं बनाना है, इस कॉर्नर पे नहीं बनाना है। ये कैसे इस कॉर्नर को जानेंगे ये भी मैं, मैं आपको बताने जा रहा हूँ। इस कॉर्नर पे नहीं बनाना है। और नॉर्थ, ये देखिए ये नॉर्थ डायरेक्शन और वेस्ट डायरेक्शन के कॉर्नर पे भी नहीं बनाना है। आपको कहाँ बनाना है, इसका फर्स्ट जो पद है इसको छोड़ करके हम इधर यानी कि वेस्ट के तरफ इस डायरेक्शन में यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे बना सकते हैं, ये इस एरिया में toilet बना सकते हैं। ओके, दो डायरेक्शन आपको मैं प्रोवाइड किया, वेस्ट में दोनों कॉर्नर को छोड़कर toilet बना सकते हैं, और इसमें भी कहाँ पे सबसे बेस्ट होता है ये भी मैं आपको बताऊंगा। देखिए दो ऑप्शन हो गया, तीसरा ऑप्शन है आपका इस डायरेक्शन, जो इस डायरेक्शन में जब ये आप वेस्ट, वेस्ट और साउथ में ना बना पा रहे हैं तो ईस्ट में बनाइएगा, तो आपका इस वाले डायरेक्शन में ये सेंट्रल लाइन है, यानी कि यहाँ तो किचन प्रोवाइड करते हैं। देखिए यहाँ पे आपको toilet नहीं बनाना होता, ये इस वाला एरिया में toilet नहीं बनाएंगे और यहाँ पर भी नहीं बनाना है। बनाना का है ग्रीन जो आपको दिख रहा है इस एरिया में बनाना है। रेयर केस में आप यहाँ पे बना सकते हैं इस वाले पोर्शन में, रेयर केस में। देखिए ये कैसे हम डिसाइड करेंगे ये भी मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि देखिए toilet जब कभी भी बनाते हैं तो थोड़ा सा ध्यान देते हैं। देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया नाइन पार्ट जब करते हैं इसका किसी भी प्लॉट का, वन थ्री पार्ट हो गया, ये नाइन पार्ट हो गया। तो ये जो नाइन पार्ट है तो इसको भी थ्री पार्ट में डिवाइड करेंगे। देखिए वन टू थ्री, तो यही जो कॉर्नर है इस कॉर्नर पे अवॉइड करेंगे, यहाँ पे हम नहीं बनाएंगे toilet. फिर इसी को तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे, जैसे कि आपको थ्री पार्ट में और इधर से भी थ्री पार्ट में। तो इस कॉर्नर को अवॉइड करेंगे, यहाँ toilet आपको नहीं बनाना है, यहाँ पे नहीं बनाना है। बाकी इस एरिया में आप बना सकते हैं, इधर बना सकते हैं और ये वाला एरिया में बना सकते हैं। इधर तो आपको बनाना ही नहीं है, सेंटर में कभी भी नहीं बनाना है और यहाँ पे भी आपको नहीं बनाना है, यहाँ पे भी नहीं बनाना है। ये इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में कहाँ पे बना सकते हैं, ये जो पद है यहाँ पे इस वाला एरिया में toilet बना सकते हैं, ये वाला एरिया यहाँ पे toilet बना सकते हैं और यहाँ भी आपको toilet नहीं बनाना है। रेयर केस में जब कभी भी आपको बनाना होता है स्टीयर, अगर तीनों साइड में नहीं बना रहे हैं किसी कारणवश, तो आपको कहाँ पे बनाना है, ये जो इस वाले एरिया में यहाँ पे toilet आप बना सकते हैं। ओके, अब देखिए मैं बात करने जा रहा हूँ इसका जो फेस होता है, जब हम सीट बैठाते हैं इंडियन फेस, तो इसका फेस किधर होना चाहिए। देख रहे हैं आप, ये जो देख रहे हैं इधर फेस, तो इधर और इधर, इसका डायरेक्शन क्या होना, दो ही डायरेक्शन होना चाहिए, नॉर्थ इधर होना चाहिए, नॉर्थ डायरेक्शन और साउथ फेस, यही दो फेस होना चाहिए। इंडियन सीट का जब आप बैठाते हैं toilet, तो इसका फेस या तो नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ होना चाहिए या तो साउथ डायरेक्शन। आप भूल के भी कभी भी इस डायरेक्शन में मत बनाइएगा, ये डायरेक्शन ईस्ट और वेस्ट डायरेक्शन में आपको नहीं बनाना चाहिए, कभी भी भूल के भी नहीं बनाना चाहिए। इसका जो डायरेक्शन होना चाहिए, ये, ये फेसिंग जो होना चाहिए आपको, ये वाला फेस नॉर्थ और साउथ, ईस्ट और वेस्ट में नहीं होना, ईस्ट और वेस्ट डायरेक्शन में नहीं होना चाहिए। अगर आप सबको ये video अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि मैं हमेशा सिविल से रिलेटेड video अपलोड करता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट video में।